हेलो दोस्तों, welcome to cook with Aizah. तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए Ragda की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए देखते हैं कि हम इसे किस तरह बनाते हैं और इसमें क्या-क्या यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कप मटर लिए थे, सब वाइट वाले मटर जो आते हैं वो, उसे रात भर भिगोया था। फिर उसमें मैंने एक आलू और हल्दी पाउडर, नमक और ऑयल डाल के मैंने उसे बॉईल कर लिया है। यहाँ पे एक प्याज है उसे चॉप कर लिया है, तीन से चार हरी मिर्चें हैं, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा है, वन टीस्पून धनिया पाउडर है, हाफ़ टी स्पून सौंफ का पाउडर है, one and half teaspoon red chilli powder है, हाफ़ टी स्पून हल्दी है और नमक टेस्ट के हिसाब से है। और यहाँ पर मैंने वन फोर्थ कप ऑयल गरम कर लिया है। तो इसमें सबसे पहले हम ऐड करेंगे प्याज और मिर्चें, हरी मिर्चें। हरी मिर्चें आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हो, जिस तरह से आप तीखा खाते हो उस हिसाब से। ये बहुत ही झटपट और बहुत ही जल्दी बनती है और इफ्तार के लिए बहुत ही परफेक्ट रेसिपी है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको भी ये रेसिपी पसंद आएगी। तो आप भी इसे अपनी इफ्तार में ज़रूर ट्राई करना। तो यहाँ पे हम हल्का गोल्डन ब्राउन कर लेंगे प्याज को। हमने हाँ गैस की फ्लेम को हाई रखा है। तो हम इसे दो से तीन मिनट और अच्छे से भून लेंगे और फिर बाकी की चीज़ें इसमें ऐड कर देंगे। तो अब हम यहाँ पर ऐड कर देंगे one teaspoon ginger garlic paste और अब हम इसे अच्छे से भून लेंगे प्याज के साथ। फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर करना ना भूलें। अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे बेसन। तो मैंने यहाँ पे तकरीबन वन टेबल स्पून बेसन लिया हुआ है। हम इसे भी अच्छे से भून लेंगे इसका कच्चापन ख़त्म होने तक। बच्चे बड़े सभी इसे शौक़ से खाते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लजीज बनकर रेडी होता है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को भी ये रेसिपी पसंद आएगी। तो हम इसे अच्छे से इसके कच्चापन की स्मेल ख़त्म होने तक हम चने के आटे को भून लेंगे, बेसन को भून लेंगे। गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम करा है अभी, ताकि क्योंकि यहाँ हमारा बेसन जलने ना पाए इसलिए। तो हम इसे कंटिन्यूसली चलाते हुए भून लेंगे। और अब हम यहाँ पे सारे ड्राई इंग्रेडिएंट इसमें ऐड कर देंगे। और रेड चिली पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, सौंफ, जीरा और नमक। तीखे की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा करना, जिस तरह से आप तीखा खाना पसंद करते हो उस हिसाब से। तो अब हम मसाले को अच्छे से भून लेंगे और फिर इसमें आगे की प्रोसेस करेंगे।
तो गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम के दरमियान रखते हुए हम इसे चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पे अच्छे से मसाला भून चुका है। अब हम इसमें Ragda ऐड करेंगे। वाइट मटर जिसे हमने बॉईल करके लिया था, हमने एक कप मटर लिया था, उसे सात से आठ घंटे के लिए भिगो दिया था। फिर उसमें एक आलू ऐड किया है और फिर मैंने उसमें हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक और ऑयल डाल के मैंने इसे बॉईल कर लिया है। अब हम इसे मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे दो से तीन मिनट हम इसी तरह भून लेंगे। तो यहाँ पे दो से तीन मिनट हो चुके हैं Ragda को भूनते हुए। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। तो मैंने यहाँ पर तकरीबन वन ग्लास इसमें पानी ऐड किया है। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और एक उबाल आने का वेट करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके सपोर्ट के बिना हम अधूरे हैं, तो प्लीज़ उम्मीद करती हूँ कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे अगर मेरी रेसिपीज़ आपको पसंद आती है तो। तो अब यहाँ पे एक उबाल आ चुका है। तो मैंने एक मुट्ठी भर के यहाँ पर धनिया इस्तेमाल किया है, डाल दिया है इसमें। साथ ही हम इसमें one teaspoon red chilli flakes add करेंगे और साथ ही हम यहाँ पर आधा नींबू इसमें निचोड़ के डालेंगे। अगर आप नींबू का रस नहीं डालना चाहते हैं तो यहाँ पे आप इमली का पल्प भी ऐड कर सकते हो, तकरीबन वन टेबल स्पून के करीब। तो यहाँ पे मेरे पास इमली अवेलेबल नहीं थी, इसके लिए मैंने यहाँ पे नींबू ऐड किया है। तो आप अपने मर्ज़ी के हिसाब से खट्टा कम या ज़्यादा कर सकते हो, जिस तरह से आपको खट्टा खाना पसंद है उस हिसाब से। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, एक उबाल आने देंगे। उसके बाद हम यहाँ पर गैस की फ्लेम को कर देंगे ऑफ़। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पे एक उबाल आ चुका है, हमारा Ragda बनकर रेडी हो चुका है। तो अब हम इसे गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और आपको इसे सर्व करके दिखाएंगे। तो हमने यहाँ पे इसे प्याज, हरा धनिया और रेड चिली पाउडर के साथ सर्व किया है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आएगी और अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ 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 हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हमारे आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे, वो भी फ्री में। तो अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।